Hello teachers, welcome to my channel. सबसे पहले आपको शिक्षक दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कैसे आप google form की मदद से ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट करा सकते हैं, कैसे ऑनलाइन मॉडल पेपर बना सकते हैं। वैसे दोस्तों google form की मदद से आप ऑनलाइन सर्वे करा सकते हो, ऑनलाइन फीडबैक ले सकते हो, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करा के कॉन्टैक्ट डिटेल जमा कर सकते हो। पर आज की इस वीडियो में हम स्पेशली google form की मदद से ऑनलाइन मॉडल पेपर बनाने वाले हैं। और जी हाँ दोस्तों, google form की मदद से मॉडल पेपर बनाना जितना ईजी है उतना ही ईजी इसको शेयर करना है। जी हाँ, आप अपने स्टूडेंटों को ईमेल आईडी पे या व्हाट्सएप पे या फेसबुक के माध्यम से ये पेपर सेंड कर सकते हो और उनका ऑनलाइन एग्जाम ले सकते हो। और इस तरह google form की मदद से बनाए गए ऑनलाइन मॉडल पेपर को मैनुअली चेक करने की ज़रूरत नहीं होती और स्टूडेंट भी एग्जाम खत्म होती ही अपना रिजल्ट चेक कर पाएंगे, उनके द्वारा कौन से क्वेश्चन गलत हुए वो भी चेक कर पाएंगे, साथ ही साथ अपने नंबर भी काउंट कर पाएंगे। और टीचर भी स्टूडेंट द्वारा सबमिट किए गए पेपर को आंसर शीट के रूप में देख पाएंगे और आंसर शीट को एक्सेल में एक्सपोर्ट कर पाएंगे, साथ ही साथ उसका प्रिंट भी ले सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं, बने रहे अंत तक की बिना स्किप किए। जी हाँ, स्किप करने की गलती ना करें, पूरी वीडियो देखें ताकि आपको एक छोटी से छोटी चीज़ भी समझ में आए। तो दोस्तों Lucky Gubrele की वीडियो में आपका हार्दिक स्वागत है। हम चलते हैं अपने सिस्टम की स्क्रीन पे। सिस्टम की स्क्रीन पे आने के बाद हम एक ब्राउज़र ओपन कर देंगे। जी हाँ, अगर मोबाइल से आप कर रहे हो तो मोबाइल के अंदर डेस्कटॉप मोड ओपन कर देंगे और गूगल ब्राउज़र के अंदर सर्च कर देंगे google form, जिसके बाद यहाँ पे सेकंड लिंक जो आपको देखने को मिल रही है इसको ओपन कर देंगे। अगर आप इस तरीके से ये लिंक फाइंड ना कर पाए तो मैं आपको दूसरा ऑप्शन बता देता हूँ। आप यहाँ पे ऑप्शन पे जाके और इसको थोड़ा सा नीचे डाउन करेंगे तो यहाँ पे डी ओ सी एस डॉक्स करके एक ऑप्शन मिल जाएगा, इसको ओपन कर लीजिएगा। जिसके बाद यहाँ पे राइट साइड में मेनू का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा होगा, इसको मेनू खोलिए और यहाँ से फॉर्म्स को ओपन कर लीजिए। कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। जिसके बाद यहाँ पे आपको ब्लैंक फॉर्म सेलेक्ट कर देना है। ब्लैंक फॉर्म सेलेक्ट करने के बाद कुछ इस तरह से मेनू व्यू होके आ जाएगा। यहाँ पे कुछ इस तरीके से फॉर्म डिजाइन करने का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलेगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम यहाँ पे एक कॉन्टैक्ट फॉर्म डिज़ाइन करने वाले हैं। जी हाँ, अगर जो स्टूडेंट आप टेस्ट देगा तो उसके बारे में हमें थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन देनी होगी। ठीक है, तो सबसे ऊपर मैंने कॉन्टैक्ट फॉर्म लिख दिया, मतलब टाइटल में, और नीचे लिख देते हैं फिल it first. ठीक है, तो डिस्क्रिप्शन में आप ऐसे लिख देंगे। जिसके बाद यहाँ पे आपको लिखना है अपना नेम, मतलब कि नेम आप लिख देंगे। जिसके बाद में यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर देंगे शॉर्ट आंसर। ठीक है, जिसके बाद में हम यहाँ से एड अ न्यू क्वेश्चन पे क्लिक करेंगे, मतलब प्लस पे क्लिक करेंगे। जिसके बाद यहाँ पे हम स्टूडेंट से रोल नंबर भी इंटर करवाने वाले हैं और यहाँ पे इसके अंदर आप सेलेक्ट कर देंगे शॉर्ट आंसर। ठीक है, तो कुछ इस तरह से आपका बनकर रेडी हो जाएगा। इसको व्यू करके देख लेते हैं। जी हाँ, इस तरीके से हमारा कॉन्टैक्ट फॉर्म डिज़ाइन हो गया है। जिसके बाद हम चलते हैं दूसरा मतलब सेक्शन ऐड करने वाले हैं यहाँ पे एड सेक्शन पे जाएंगे, दूसरा सेक्शन ऐड कर देंगे। जी हाँ, इस सेक्शन के अंदर हम मॉडल पेपर डिज़ाइन करने वाले हैं। तो मैं दो, दो से तीन क्वेश्चन यहाँ पे ऐड करके दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले इसका नाम लिख लेते हैं हम यहाँ पे एड सेक्शन का एनटीपीसी मॉडल टेस्ट, और जिसके बाद में डिस्क्रिप्शन में आप जो लिखना चाहे वो लिख सकते हैं। मैं लिख देता हूँ attempt all question and each question have one number, ठीक है। जिसके बाद यहाँ प्लस पे आप क्लिक करेंगे। प्लस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्वेश्चन ऐड करने का आपको, आपको ऑप्शन दिख जाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम क्वेश्चन लिख देंगे। तो यहाँ पे हम मल्टीपल टाइप के क्वेश्चन देने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे क्वेश्चन लिख देता हूँ what is the capital of India, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे अपना क्वेश्चन लिखेंगे। जिसके बाद ये क्वेश्चन लिखने के बाद में यहाँ पे आप मल्टीपल चॉइस सामने देख लेंगे सेलेक्ट है या नहीं। जिसके बाद यहाँ पे ऑप्शन पे आप पहला ऑप्शन लिख देंगे, जैसे कि मैं पहला ऑप्शन लिख देते हैं यहाँ पे मुंबई। जिसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन एड ऑप्शन पे आप चले जाएंगे और यहाँ पे दूसरा ऑप्शन आपका लिख देंगे, जैसे कि मैंने लिख दिया न्यू दिल्ली। जिसके बाद यहाँ पे थर्ड ऑप्शन पे चले जाएंगे, थर्ड ऑप्शन पे आप लिख देंगे कोलकाता। तो इस तरीके से आप ऑप्शन ऐड करते जाएंगे। जिसके बाद लास्ट ऑप्शन पे चलते हैं, लास्ट और अब यार राइट साइड में देखिए यहाँ पे मल्टीपल चॉइस सेलेक्ट है। तो मल्टीपल चॉइस के अंदर हम जितने भी ऑप्शन चाहे ले सकते हैं, चार चाहे पाँच चाहे जब जो जितने भी ऑप्शन चाहे, ठीक है। तो ये पाँच पाँच ऑप्शन हो गए। जिसके बाद हम यहाँ से एक न्यू क्वेश्चन ऐड कर रहे हैं और ये इस क्वेश्चन को हम हिंदी में भी लिख सकते हैं। तो मैंने एक हिंदी में टेक्स्ट लिखा हुआ है। अगर आपको हिंदी टाइपिंग आती है तो हिंदी टाइपिंग से कर सकते हैं, गूगल ट्रांसलेटर की मदद से भी कर सकते हैं। जिसके बाद यहाँ पे आप इनके ऑप्शन लिख देंगे। तो पहला ऑप्शन दे देता हूँ जबलपुर। जिसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन दे देते हैं हम यहाँ पे मुंबई। इस तरीके से एड ऑप्शन पे क्लिक करके आप ऑप्शन जोड़ते जाए। तो यहाँ मैंने पुणे ले लिया और जिसके बाद में लास्ट में ले लेते हैं हम जयपुर, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा एक टेस्ट भी ऐड होते जा रहा है, ठीक है। Model test model test add होते जा रहा है, ठीक है। जिसके बाद हम यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन देते हैं। थर्ड क्वेश्चन के अंदर हम इमेज देने वाले हैं। जी हाँ, एक मैथ्स का आ, सवाल लेने वाले हैं यहाँ पे। तो हम यहाँ से एक इमेज ऐड कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपलोड पे जाके कोई भी इमेज ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे अपलोड करने के कई सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपलोड कर सकते हैं। आप कोई वीडियो भी अपलोड कर सकते हैं, जो राइट साइड में आपको वीडियो का ऑप्शन दिख रहा है तो वहाँ से अपलोड कर सकते हैं। जिसके बाद हम यहाँ पे लिख देते हैं सेलेक्ट राइट आंसर, ये लिख देते हैं ऊपर साइड में। और यहाँ पे जो चेक बॉक्स है इसको मल्टीपल टाइप क्वेश्चन ये सेलेक्ट कर देते हैं। आगे साइड में आप देख पा रहे होंगे राइट में, तो इसको हमने सेलेक्ट कर दिया। जिसके बाद मैं यहाँ पे डाउन करता हूँ और यहाँ पे ऑप्शन लिख देता हूँ, जैसे कि ए सही है, बी सही है। यहाँ पे ऑप्शन के अंदर भी आप इमेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन राइट साइड में देखने को मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने ऑप्शन लिख देता हूँ ए बी सी और ये डी, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने अभी यहाँ पे तीन क्वेश्चन ऐड कर दिए और मैं इसका व्यू आपको दिखा देता हूँ। कुछ इस तरीके से दो सेक्शन हमने डिवाइड किए, पहला कॉन्टैक्ट और दूसरा ये। तो कुछ इस तरीके से ओपन होके आएगा। अब यहाँ पे हम अगर इसको ब्लैंक छोड़ दें और ब्लैंक छोड़ने के बाद अगर इसको नेक्स्ट करें तो देखते हैं ये नेक्स्ट हो गया। मतलब कि यहाँ पे थोड़ी सी एरर आ रही है, मतलब कि अगर कोई स्टूडेंट अपना नाम और रोल नंबर इंटर ना करे तब भी वो आगे के स्टेप में पहुँच जा रहा है। तो इससे तो हमें इसको थोड़ा सा सेट करना पड़ेगा। यहाँ पे रिक्वायर्ड पे यस कर देंगे आप नेम पे जाके और रोल नंबर पे जाएंगे, यहाँ पे भी रिक्वायर्ड पे यस कर देंगे, तो बिना नेम रोल नंबर डाले वो आगे नहीं बढ़ पाएगा। जिसके बाद में आपको यहाँ वैलिडेशन भी लगानी है, तो यहाँ पे इस तरीके से रिस्पॉन्सिव वैलिडेशन पे आप क्लिक कर देंगे और यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे टेक्स्ट। तो टेक्स्ट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे नेम के जो टेक्स्ट है वहाँ पे केवल टेक्स्ट ही लिख पाएगा और रोल नंबर में भी आप रिस्पॉन्सिव कर देंगे और यहाँ पे आप नंबर सेलेक्ट कर देंगे ताकि वो नंबर ही इंटर कर पाए। तो इसको व्यू करके देखते हैं, अब ये वर्क कर रहा है नहीं कर रहा। तो ये इस तरीके से ओपन हुआ है। अब हम इसको ब्लैंक करके सबमिट करते हैं तो ये देखो बता रहा है कि यहाँ पे वैल्यू लिखना ज़रूरी है, ठीक है। तो अब चलते हैं, हमने उल्टा लिख के देखते हैं, उल्टा तो देख आप देख पा रहे होंगे इसको भी मना कर दिया उसने, मतलब कि हम हमारा वैलिडेटर वैलिडेशन अच्छे से लग गया है। अब मैं यहाँ पे अपना नाम और नीचे साइड में रोल नंबर लिख के नेक्स्ट करता हूँ तो देखो पर्टिकुलर वर्क कर रहा है, मतलब हमारा वैलिडेशन सक्सेसफुली लग गया। अब यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे क्वेश्चन में भी हमें कुछ चीज़ें सेट करनी है। राइट आंसर कौन सा है वो हमने सेट नहीं किया, कितने नंबर का है वो सेट नहीं किया, तो ये चीज़ें भी हमें सेट करनी है। तो इसके लिए हम चलते हैं फिर से होम स्क्रीन पे और इसको सबसे पहले क्यूज की तरह हम गूगल को बताते हैं कि ये क्यूज है, ठीक है। तो यहाँ पे सेटिंग पे जाके यहाँ पे क्यूज पे सेलेक्ट कर देंगे और इसको राइट मतलब क्लिक कर देंगे और सेव कर देंगे। तो गूगल इस फॉर्म को एज अ क्यूज की तरह ट्रीट करने लग जाएगा। अब जिसके बाद में यहाँ से आपको पेज हल्का सा रिफ्रेश कर देना है। नेट कनेक्टिविटी अच्छी होगी तो रिफ्रेश करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जिसके बाद क्वेश्चन पे चले जाते हैं, नीचे साइड में देखेंगे आंसर वेयर के कि नाम का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। अब इस यहाँ पे आपको लिखना है ये कितने नंबर का क्वेश्चन है। जी हाँ, एक नंबर का है, दो नंबर का है, तो ये आपको लिख देना है। जिसके बाद में यहाँ पे राइट आंसर चूज़ कर देना है और यहाँ पे डन कर देना है। जिसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो यहाँ पे हम आ, सबसे पहले क्लिक करते हैं और नीचे आंसर की पे आप क्लिक करते हैं और कितने नंबर का क्वेश्चन है तो इसको भी हम एक नंबर ही दे देते हैं और राइट आंसर जयपुर, जिसके बाद यहाँ पे डन पे क्लिक कर देते हैं। और रिक्वायर्ड वगैरह भी चूज़ कर सकते हैं, लेकिन अभी मैं कोई कंपलसरी नहीं है कि आंसर देना है नहीं देना, ठीक है। तो यहाँ पे हम फिर चलते हैं थर्ड क्वेश्चन पे और आंसर की पे हम सेलेक्ट करते हैं, जिसके बाद यहाँ पे हम लिख देते हैं वन जी हाँ, मैथ्स का क्वेश्चन है तो इसको हम दो नंबर कर टू नंबर लिख देते हैं, ठीक है। और राइट आंसर हम सेलेक्ट कर देते हैं सी, ठीक है। इसको मैंने अभी सॉल्व नहीं किया, ऐसे ही लगा दिया, ठीक है। और यहाँ पे डन कर देते हैं। तो इस तरीके से हमने राइट आंसर यहाँ पे सेलेक्ट कर दिया और रिक्वायर्ड ऑप्शन यहाँ आपको देखने को मिलता होगा, चाहे तो इसको यस कर सकते हैं, लेकिन ऐसा कंपलसरी नहीं रखते हैं कि कोई क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है नहीं करना, ठीक है। तो इसको हम रिफ्रेश करके देखते हैं और देखते हैं किस तरह का ये आ रहा है। तो यहाँ से सबसे पहले मैं क्लोज़ कर देता हूँ इसको और यहाँ से फिर से ओपन कर देता हूँ, ठीक है। तो देख पा रहे होंगे कुछ इस तरीके से आ रहा है, हमारा नाम लिखा है और यहाँ रोल नंबर। तो मैं फटाफट रोल नंबर और बढ़ा देता हूँ और यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करके देखता हूँ। फिर यहाँ पे हम राइट आंसर चूज़ करते जाते हैं, तो कुछ इस तरीके से व्यू दिख रहा है। तो यहाँ हम राइट आंसर चूज़ करते जाते हैं और यहाँ पे मैं गलत आंसर चूज़ कर देता हूँ और इसको करते हैं हम सबमिट। जी हाँ, स्टूडेंट अगर सबमिट करेगा तो इस तरीके से वो सबमिट हो जाएगा। जिसके बाद आ, हम चलते हैं और भी कुछ ऑप्शन यहाँ पे देख लेते हैं। जैसे यहाँ पे थीम का ऑप्शन देखने को मिलता है, तो यहाँ पे थीम भी आप चेंज कर सकते हैं। तो इस तरीके से थीम चेंज कर सकते हैं। जिसके बाद में यहाँ पे हम चलते हैं सेटिंग पे। सेटिंग के अंदर भी हमें काफ़ी सारे का ऑप्शन देखने को मिलता है, जैसे कलेक्ट ईमेल। कलेक्ट ईमेल पे अगर आप क्लिक कर देंगे तो हर बार यूज़र से वो ईमेल मांगेगा, मतलब ईमेल इंटर करना पड़ेगा। तो एग्जांपल के लिए हम चलते हैं, इसको करते हैं यहाँ से क्लोज। मैं बैक जाता हूँ इसको, देखो यहाँ पे ईमेल का ऑप्शन दे रहा है, मतलब कि यूज़र जब तक कि ईमेल आईडी इंटर नहीं करेगा तो जब तक कि आगे की स्टेप में नहीं बढ़ पाएगा, मतलब कि ईमेल आईडी कंपलसरी कर देगा यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरीके से ईमेल हम सेट कर सकते हैं। मैं थीम बाय डिफ़ॉल्ट कर देता हूँ और जिसके बाद मैं लिमिट टू वन रिस्पॉन्स, तो एक ईमेल आईडी से एक ही बार रिस्पॉन्स हमें आए, ऐसा हम यहाँ से सेट कर सकते हैं इस पर क्लिक करके, ठीक है। जिसके बाद में नीचे चलते हैं एडिट आफ्टर सबमिट, मतलब कि सबमिट करने के बाद कोई क्या इसे एडिट कर सकता नहीं है, ऐसा हम नहीं रखते हैं प्राय। और जिसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है see summary chart and text response, तो उसको हम यस कर देते हैं और इसको कर देते हैं हम यहाँ से सेव, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको सेट कर देंगे और सेव कर देंगे। और इसके अलावा यहाँ पे देखो प्रेजेंटेशन के अंदर भी काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जैसे शो प्रोग्रेस रिपोर्ट। अगर इसको आप यस कर देते हैं तो आपको प्रोग्रेस रिपोर्ट से देखने को मिलती है और ये ऑर्डर नंबर यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको सेव कर देते हैं। एग्जाम्पल के लिए हम देखते हैं जो प्रोग्रेस रिपोर्ट है वो किस तरीके से दिखती है। अगर आप फ्रंट पन्ने पे हो तो इस तरीके से दिखती है और अगर आपने दोनों पन्ने कंप्लीट कर दिए हो तो नीचे साइड में प्रोग्रेस रिपोर्ट दिखाता है। जिसके बाद क्यूज के अंदर चलते हैं, तो क्यूज के अंदर हमने बताया था कि फॉर्म को क्यूज की तरह ट्रीट करें, इसने हम यहाँ पे मेक this quiz पे यस किया था हमने। और, और भी कई तरीके यहाँ की सेटिंग है, आप देख लीजिएगा।
इनको इसको ऐसे कैसे रहने दीजिए, ठीक है। तो इस तरीके से कर देंगे। जिसके बाद अगर हम, ये हमारा फॉर्म पूरी तरीके से कंप्लीट डिज़ाइन है। मैंने अभी तीन क्वेश्चन करे, आप पचास साठ दस बीस जितने भी करना हो। जिसके बाद इसको ईमेल आईडी पे यहाँ पे सेंड कर सकते हैं और यहाँ पे लिंक कॉपी करके भी व्हाट्सअप या फेसबुक के माध्यम से भेज सकते हैं। इस लिंक को यहाँ से शॉर्ट भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से देखो मैंने शॉर्ट करनी, तो शॉर्ट लिंक को कॉपी करके आप व्हाट्सअप के माध्यम से भेज दीजिए स्टूडेंटों को। और फ्रेम वगैरह का ऑप्शन भी है। तो सबसे बेस्ट मैं बताऊँ आपको, शॉर्ट करके इस लिंक को कॉपी करिए और फेसबुक व्हाट्सअप जिस भी माध्यम से आप भेजना चाहें तो उसको भेज सकते हैं अपने स्टूडेंटों को, ठीक है। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं और इस तरह का एक फॉर्म उनके पास मतलब चली जाएंगी, एक रिक्वेस्ट चली जाएंगे और जब उसको वो ओपन करेंगे, एक ईमेल के थ्रू एक लिंक उनके पास सेंड होगी, जिसको ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह का उनको व्यू देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले उनको यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी इंटर करना होगा। जी हाँ, बिना ईमेल आईडी और नेम रोल नंबर इंटर करे आगे नहीं बढ़ पाएंगे वो। जिसके बाद में यहाँ पे नेम का ऑप्शन है, तो नेम पे यहाँ पे वो नेम इंटर करेंगे, तो ये नेम इंटर कर दिया। जिसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन के अंदर उनको रोल नंबर इंटर करना पड़ेगा और यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आ, अगला पेज ओपन होके आ जाएगा, जहाँ पे उनको मॉडल टेस्ट पे पेपर दिखाई दिखाई देगा। तो यहाँ मैंने अभी तीन ऑप्शन दिए हैं, तो इस तरीके से वो चूज़ कर सकते हैं कि राइट आंसर कौन सा है। तो तुरंत में उन्हें दिखाई नहीं देगा, लेकिन सबमिट होने के बाद राइट आंसर कौन सा है वो उन्हें दिखाई देगा। जैसे कि मैंने यहाँ फटाफट चूज़ कर दिया और यहाँ पे एक क्वेश्चन हम सी वाला गलत कर देते हैं ताकि हमें कितने नंबर क्या हो रहा है वो काउंट करने में अभी समझ में आ जाएगा आपको, ठीक है। और सबमिट करने के बाद व्यू स्कोर पे क्लिक करके वो अपना स्कोर भी चेक कर सकते हैं। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे दो सही किए थे, एक गलत किया था, तो ये देख सकते हैं उन उसका नाम रोल नंबर दिखाई देगा और उसके द्वारा अटेम्प्ट किए गए क्वेश्चन, तो पहला उसका सही हुआ और दूसरा भी सही हुआ और तीसरा गलत हुआ। तीसरा जो क्वेश्चन था वो दो नंबर का हमने रखा था, इसलिए उसको चार नंबर में से दो नंबर प्राप्त हुए, ठीक है। तो इस तरीके से आप बहुत ईजी वे में google form डिज़ाइन कर सकते हैं। हाँ, लेकिन जब स्टूडेंट अपना आंसर शीट सबमिट कर दे तो वह कहाँ दिखाई देंगे, तो ये रिस्पॉन्स के अंदर उस आ, हमें इस जो आ, उनकी सीट है, आंसर सीट है, वो दिखाई देंगी, कितने लोगों ने टेस्ट दिया, उनके स्कोर कार्ड क्या है, वो सब सब हमें यहाँ पे दिखाई देंगे। और रिलीज स्कोर पे क्लिक करके आप उनको ईमेल के माध्यम से उनकी ईमेल आईडी पे उनको अपना स्कोर सेंड भी कर सकते हैं, ठीक है। और जिसके बाद में यहाँ पे ये इस साइन पे आप क्लिक करके इसको एक्सेल सीट में कन्वर्ट भी कर सकते हैं। जी हाँ, उनके द्वारा सेंड किए हुए रिस्पॉन्स को आप यहाँ पे एक्सेल सीट के अंदर देख पाएंगे, किस टाइम में उनने सेंड किया, क्या उनकी ईमेल आईडी है। तो आप देख पा रहे होंगे फर्स्ट टाइम में हमने ईमेल आईडी सेट नहीं कर रखी, तो बिना ईमेल आईडी की आया और उनका स्कोर, नेम, रोल नंबर और उनने कौन से कौन से क्वेश्चन अटेम्प्ट किए, कौन से सही हो किए, कौन से गलत किए, वो सारी चीज़ें यहाँ पे आप एक्सेल सीट के अंदर देख पाएंगे। जिसके बाद मैं इस सीट को क्लोज कर देता हूँ और अपने होम स्क्रीन पे आ जाता हूँ। यहाँ पे आप ऑप्शन देख रहे होंगे, इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे एडॉन्स का ऑप्शन देखने को मिलता है। एडॉन्स के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे। तो इसके थ्रू हम टाइमर वगैरह, पेमेंट गेटवे वगैरह और ऐसी बहुत सारी चीज़ें ऐड कर सकते हैं। जी हाँ, मल्टीपल चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी जो google form के अंदर आप ऐड कर सकते हैं। तो आपने देखा किस तरीके से हमने सब स्टार्टिंग में कॉन्टैक्ट फॉर्म बनाया, जिसके बाद एक मॉडल पेपर टेस्ट बनाया और जिसके अंदर हमने साथों साथ उनके आंसर भी सेट कर दिए, उनको नंबर भी दे दिया। हमने ये भी देखा कि कैसे हम इनको शेयर कर सकते हैं और साथ ही साथ हमने ये भी जाना अगर स्टूडेंट रिस्पॉन्स सबमिट कर देता है तो उसको हम कैसे एक्सेल सीट पे देख पाएंगे, उसके स्कोर कैसे चेक पाएंगे। तो इस तरीके से आप सभी टीचर्स अपने स्टूडेंटों की परीक्षा ले सकते हो। जी हाँ, ऑनलाइन परीक्षा ले सकते हो, उनके नंबर काउंट कर सकते हो, वो घर पे पढ़ाई कर रहे हैं या नहीं कर रहे ये चेक कर सकते हो। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट जरूर कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, वीडियो को लाइक जरूर कर दे और अपने साथी टीचरों को ये वीडियो शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ अगर आपको कोई डाउट आता है तो मुझसे कमेंट में पूछना ना भूले और इसी तरह की यूज़फुल इन्फॉर्मेशन प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। Thank you.
It's not a game, it's a rage thing.